प्रत्याशी हरिद्वार में हतियार के साथ नाश्ते यूवकों का डांस हुआ वायरल वीडियो ने मचाई दहशत जांच में जुटी पुलिस गैबिनेट मंत्री हरिष चंद्र दुर्गापाल ने सीम त्रिवेंद्र सिंग रावत पर बोला हमला कई मुद्दों को लेकर कसातंच पंचाय चुनाव में जीत का किया दावा खबर उत्राखंट के कालागर से है जहां के निवासी सालों से सापो को अपना दोस्त मानते आ रहे हैं कॉर्वेट सीमा से सटा होने के कारण यहां अकसर सापो का निकलना लगा रहता है जिसके चलते लोगों में भैव्याप्त रहता है वहीं एक परिवार सापों के साथ सालों से दोस्ताना व्यवार करता आ रहा है जो सापों को रेस्क्यू कर जंगल में छोड़ देता है बता दे कि जोगेंदर उर्फ जौनी नमक यूवक अपने पूर्वजों की तरही बिना डरे सांपों को पकड़ लिता है और सांपों के काटने का मुफ्त में इलाज़ भी करता है यूवक का कहना है कि उसके परिवार के सभी लोग इसी तरह सालों से सांपों के प्रती दया भाव दिखाते आए हैं जिसे वो खुद आगे बढ़ा रहा है है जल दी मिर्किए हो सकती है मिर्कित अनकी संबावन होती है तो अगर किसी पेशेंट को किसी व्व्यक्ति को सांप स्नेक पाई टोपती है तो उसको जाड़ फूक न दे करके तुरह नजदेगी चीकर सालब में जाना से ही ताकि उसका जल से जल उपचार हो सके और उसकी जान बचाया जाए मैं खुद सर्फ मित्र हूं सापों को ना मारा जाए सापों को बचाया जाए और किछी भी तरह कोई साप काटता है उद्दम सिंग नगर जिले के सितार गंज ब्लॉक में तीसरे चरण के चुनाव को संपन करवाए गया सितार गंज ब्लॉक के त्रीस तरिये पंचाय चुनाव का मतदान संपन होते ही सभी प्रत्याशियों का भाग्य मतदान पेटियों में बंध हो गया गौरत लब है कि मतगणना कुछ दिन बात शुरू की जाएगी सितार गंज ब्लॉक से कुल 824 प्रत्याशी चुनावी मैदान में उत्रे जिसके चलते ब्लॉक में कुल 85.21 प्रतीशत मतदान हुआ ब्लॉक में 282 बूत बनाए गए थे जिसमें 183 बूत समवेदन शील तथा 99 बूत अती समवेदन शील रहे लेकिन किसी तरह की कोई अप्रिये घटना नहीं देखी गई खबर उत्रखन शेतर से है जहां कुछ यूवकों का डांस का वीडियो वारल हो गया कुवर प्रणफ सिंग चेंपियन की नकल करते हुए कुछ यूवाओं ने बंदू की दहशत भरा डांस का वीडियो बनाया जो की हाल ही में सोशल मीडिया पर वारल हो गया इस वीडियो में बकाइदा दो हतियार कारबाइन और पिस्टल लेकर सुबोध मम गई नामक व्यक्ती नायक नहीं खलनाय खुमें गाने पर जूम रहा है और उसके साथ चार से पांच लोग नज़र आ रहे हैं वीडियो बारल होते ही हरी द्वार पुलिस भी हरकत में आ गई और इस मामले की जांच में जुट गई हरीद्वार हाई कोड के आदेश के बाद पुरा तत्वए भाग द्वारा राजामान सिंग की छत्री का निर्क्षण किया गया हरकी से पहले मेला दिकारी ने सभी पक्षकारों के साथ बैटक कर उनकी रायजानी जिसके बाद निरिक्षण के दौरान मेला दिकारी ने बताया कि हाइकोट के आदेश के अनुपालन में राजामान सिंग की छत्री को मूल सरूप में वापस लाने का प्रयास किया जा रहा है अनुपालन में राजामान सिंग की छत्री है इसका पुराना स्वरूप था उसको कैसे रेस्टोर करना है अब देखना इसमें केवल ये है कि जो इसका स्ट्रक्चर अभी अंदर से पुराना वाला है क्या वो इतना मजबूत है कि अगर हम उसको रेस्टोर करते हैं तो वो करता है और ऐसी रिपोर्टर में एक्सपर्स दे देते हैं तो हम उसी को रेस्टोर कर देंगे अगर ऐसी बात होती है कि साब नहीं इसमें वो मजबूती अब नहीं रही कालंतर में वो कम हो गई है तो उस दशा में उसको ड्मॉलिश करते वे नया स्ट्रक्चर बनाया पर 18 के अंकित पाल नाम के एक बच्चे पर इलाके के आवारा कुत्तों ने हमला बोल दिया जो की गंभी रूप से घायल हो गया सूचना मिलने पर परिवार वाले अपने घायल बच्चों को उपचार के लिए तुरंत चिला स्पताल ले गया बताय जा रहा है कि आवारा देखा जा रहा है उत्राखंड के लालकुआ में कैबिनेट मंत्री हरीश चंद्र दुर्गापाल ने त्रिवेंद्र सरकार पर निशाना साधा है इस मौके पर हरीश चंद्र ने बेरोजगारी स्वास्थ सेवाओं और अन्यमुद्दों को लेकर प्रिशासन पर तंज कसा स साथ ही त्रिवेंद्र सरकार को पूरी तरह फेल बताया साथ ही डैंग्यू के चलते हुई दर्जनों लोगों की मौत के मुद्दे को लेकर चम कर निशाना साधा और कहा कि पंचाय चुनाव में कॉंग्रेस की विजय पक्की है फिलाल खबरों में इतना ही तब तक की ये बने रहें लाइव उत्राखन के साथ